Hello everyone, I welcome you all on Abhimanyu IAS. So my name is Deepali Kakkar and मैं आज आपके साथ फिर से जुड़ रही हूँ Haryana GK का सेशन नंबर टू लेके, राइट। सो Haryana GK के लिए एंड करंट अफेयर्स के लिए मैं आपके साथ जुड़ती हूँ इन this अभ्यास 2.0 सीरीज, राइट। abhimanu IAS का बहुत ही अच्छा आपके लिए इनिशिएटिव है। अभ्यास 2.0 में जो है आपके लिए रेगुलरली शेड्यूल प्रॉपर बनाया गया है कि पूरे प्रीलिम्स तक जो आपका सिलेबस है उसको हमें कैसे कवर करना है, उसकी कैसे रिविजन करनी है, राइट। सो हमारे एमसीक्यू बेस्ड इसमें मेजरली सेशन रहते हैं, बट Haryana GK का जो सेशन है इसमें हम क्या करें, हम थोड़ा सा पहले जो है एक्सप्लेनेशन के ऊपर फोकस कर रहे हैं, उसके बाद हम जो है उसके एमसीक्यूज़ को साथ के साथ प्रैक्टिस करते हैं। So my name is Deepali Kakkar and I am bringing you session number two on the Haryana GK, right. So ये जो मैप है मैं आपके सामने आज लेके आई हूँ, ये मैप बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने पिछले सेशन में जब हमने इंट्रोडक्शन की थी हरियाणा की, ठीक है, तो बोला था कि हमें हरियाणा का जो मैप है ना उसको अच्छे से याद कर लेना है, ठीक है, आपको ड्रॉ करना भी आना चाहिए। देखिए बच्चे, हम जो है मेंस लिखने जाएंगे, हमें मेंस लिखना है तो हमें क्या है उसमें एग्जाम्पल्स भी तो मेंशन करनी है, ठीक है। उसमें जो क्वेश्चन आएगा, एग्जाम्पल्स आएंगे, हमें हरियाणा का जो हमारा हरियाणा का मैप है उसे भी साथ साथ जो है कहीं ना कहीं एग्जाम्पल के रूप में जो है शो करना पड़ेगा। तो ज़रूर जो है प्रैक्टिस अभी से स्टार्ट कर दीजिए कि आप जो है हरियाणा का मैप ड्रॉ करना सीख लें, राइट। उसके साथ साथ डिस्ट्रिक्ट वाइज हम कंप्लीट रिवीजन करेंगे। उस डिस्ट्रिक्ट वाइज रिवीजन से आपको हरियाणा के जो सारे ज़िले हैं उनको याद करना है, कौन किसके साथ बाउंड्री शेयर करता है उसको भी हम एक सेशन में करेंगे। आज हम जो डिस्कशन करने वाले हैं वो है फिजियोग्राफी ऑफ हरियाणा, ठीक है। तो हरियाणा की फिजियोग्राफी की अगर बात करें तो ऑफिशियली जो गवर्नमेंट ऑफ हरियाणा है, ठीक है, उनके हिसाब से जो हरियाणा की फिजियोग्राफी है ये फाइव पार्ट्स में डिवाइडेड है, ठीक है। अगर कहीं आपके पास क्वेश्चन आए कि according to doctor Jasbir Singh, जो कि क्या है एक जियोग्राफर हैं जिन्होंने एग्रीकल्चर ऑफ हरियाणा, ठीक है, उनकी एक स्पेसिफिक प्रॉपर बुक है, उसके ऊपर अगर कभी क्वेश्चन आता है तो उन्होंने जो है एट जो है, ठीक है, फिजियोग्राफिक भौगोलिक क्षेत्र जो है हरियाणा के वो आठ बताए हैं, बट हरियाणा गवर्नमेंट की अगर आप साइट के ऊपर जाएंगे तो मेजरली फाइव हैं, ठीक है। और आज के इस सेशन में हम जो है इन्हीं को जो है मेजरली मान के चलेंगे। तो अपने क्वेश्चंस को आपने जो है, ठीक है, कहीं अगर आपके क्वेश्चन में डॉक्टर जसबीर सिंह के हिसाब से पूछे, वैसे एचसीएस में स्पेसिफिक नहीं आएगा, ठीक है, तो एट आता है, अदरवाइज फाइव ही जो है हरियाणा की हमारी पांच ही जो है प्रॉपर डिविजन्स मानी जाती हैं, राइट। तो हरियाणा जो है, ठीक है, नेचुरली जो है ये फाइव फिजियोग्राफिक डिवीजन भौगोलिक क्षेत्रों में इसको जो है वो बांटा जाता है, ठीक है। देखिए कौन कौन सी, और मैप के साथ साथ आपको दिखाऊंगी, ठीक है। सो सबसे पहले हमारी आती है शिवालिक हिल्स, राइट। सो सबसे पहले कौन सी आती है हमारी शिवालिक हिल्स, जिनकी जो एलिवेशन है ओवर 400 मीटर से ज़्यादा है। उसके बाद आ जाते हैं फुट हिल जोन, या फिर जिसको आप क्या बोलते हैं पीडमोंट प्लेन्स, ठीक है, या फिर इसको हम जो है हिंदी में क्या बोलते हैं, जो पैरों के तले में होता है, मतलब जो नदियों के, ठीक है, नदियाँ जैसे ही ख़त्म होती हैं, पर्वत तलीय, ठीक है, जैसे ही वो ख़त्म होती हैं नदियाँ और जो हिल्स हैं, ठीक है, सॉरी जो हिल्स ख़त्म होती हैं, ठीक है, तो वहाँ नदियाँ पे क्या करती हैं, फिर वहाँ पे अपनी जो भी अपने साथ वो सेडिमेंट्स लेके आती हैं उनको डिपॉजिट करती हैं। तो जैसे ही हिल्स ख़त्म हो रहे हैं, नदियों ने क्या किया है, नदियों ने अपनी जो है डिपोजिशन कर दी है हिल्स के जस्ट पैरों में, ठीक है, उनके फुट हिल्स के नीचे, तो इनको बोलते हैं फुट हिल्स प्लेन या फिर पीडमोंट प्लेन्स। सेकंड ज्योग्राफी फीचर हो गया ये, राइट। थर्ड जो होता है वो हमारा है एलुवियल प्लेन, ठीक है। क्वेश्चन आएगा कि जो मेजर हरियाणा का फिजियोग्राफिक डिवीजन जो है it is dominated by, so the answer would be alluvial plains. कितने, 93.76%, राइट। सो सबसे ज़्यादा जो हमारा क्षेत्र है वो अलूवियल प्लेन है। अगर हम बात करते हैं क्या हरियाणा हमारा कोई हिल स्टेशन है, नहीं, हमारा क्या है, एक हरियाणा एक मैदानी क्षेत्र है। क्यों? क्योंकि सबसे ज़्यादा क्या पाए जाते हैं, अलूवियल प्लेन्स जो हैं वो यहाँ पे पाए जाते हैं, करेक्ट। जो थर्ड, उसके बाद हमारा जो फोर्थ आ जाता है वो आ जाता है बागर, ठीक है जी, sandy plains, sand dunes and tals. अब ये जो है डिवीजन, जैसे कि मैंने बोला कि वैसे एट बनती हैं, बट गवर्नमेंट ने जो है हमें फाइव में दिया है, तो उन्होंने दो तीन फीचर जो है ऐड कर दिए हैं, ठीक है। तो बागर क्या होता है, भांगर भी बोलते हैं हम इनको, जो होते हैं हमारे ओल्ड, जो हमारे होते हैं ये हमारे होते हैं फ्लड प्लेन्स ही, ठीक है। बागर जो होते हैं ये होते हैं हमारे फ्लड प्लेन्स, ठीक है। उसके बाद क्या आ गया, नेक्स्ट क्या आ गया, सैंडी प्लेन्स। सैंडी प्लेन्स क्या है हमारे, जो राजस्थान के साथ हमारे हरियाणा के जिले बॉर्डर शेयर करते हैं, वहाँ क्या आ जाते हैं सैंडी प्लेन्स, ठीक है। ये भी सारे आपको मैं मैप के थ्रू समझा दूंगी, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट फीचर क्या आ जाता है, सैंड ड्यून्स, सैंडी प्लेन साथ में, एंड ताल, ठीक है। जो हमारा रीजन जो है, ठीक है, जो सैंडी प्लेन से बनता है, ठीक है, जहाँ पे काफ़ी सारी सैंड है, रेतीला एरिया है, वहाँ पे भी कभी कभी क्या होता है, जब नदियाँ गुजरेंगी, ठीक है, तो वो क्या बना देंगी, वहाँ पे पानी इकट्ठा हो जाएगा बारिशों के टाइम पे, तो उसको क्या बोलते हैं, ताल बोलते हैं, क्लियर। और लास्ट है हमारी अरावली आउटलायर्स, ठीक है। अरावली भी जो है, ठीक है, अरावली जो पर्वतीय श्रेणी है ये भी हरियाणा में पाई जाती है। तो हरियाणा के दोनों ही, ठीक है, दो दिशाओं में जो है हमें पर्वतीय जो श्रृंखलाएं देखने को मिलती हैं, जिसको हमें देखना है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। अब मैं आपको मैप के थ्रू जो है, मैप के through I would explain you each and every physiographic division of Punjab, sorry each and every physiographic division of our Haryana, right. And फिर उसके बाद जो है हम इसके ऊपर जो हमारे एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन है उनको भी देखेंगे, क्लियर है।
सो, सबसे पहले हम बात करेंगे शिवालिक हिल वाले हमारे रीजन की, ठीक है। तो शिवालिक हिल, ये मैप आपके लिए बहुत जो है सूटेबल है, ठीक है। ये इस मैप में अगर आप जाएंगे तो इस मैप में आपको हर एक चीज़ मार्क की गई है। फिर भी अगर डाउट हो तो आप जो है अभी मैं आपको सारा ड्रॉ करके दिखाऊंगी। साथ में जो हमने मैप खोल रखा है डिस्ट्रिक्ट वाइज का, वो क्यों आपको अपने माइंड में, ठीक है, सेट करते चलना है। ओके, शिवालिक रीजन जो है कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट में मिल रहा है, ठीक है। उसके बाद ठीक है, सैंडी ड्यून जो है कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट के साथ जुड़ रहे हैं, क्लियर। अरावली जो है वो कौन से रीजन्स में आ रहा है, ठीक है। तो इसलिए जो है हमने मैप वाला साइमल्टेनियसली आपके लिए ओपन करके रखा हुआ है, क्लियर है। तो देखते हैं सबसे पहले शिवालिक रेंज की अगर बात करें, ठीक है। सो शिवालिक रेंज जो है ना, ठीक है, सबसे पहले हमें क्या देखना है हरियाणा के east, west, north and south, ठीक है। ये वाले मैप का वेस्ट है ये, ठीक है। अगेन इस मैप का ये ईस्ट होगा, क्लियर है, कंफ्यूजन नहीं लेनी है हमें। सो, अगर शिवालिक की बात करें तो कौन से रीजन में आ रहे हैं हमारे शिवालिक रीजन? देखिए शिवालिक जो है नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में आ रहे हैं। तीन जो है डिस्ट्रिक्ट को कवर करता है, पंचकूला, अंबाला एंड यमुनानगर, ठीक है। शिवालिक जो है इनको जो है ट्रांजिएंट जोन बोलते हैं, ठीक है, वो क्षेत्र जिससे बदलाव हो रहा है दो भौगोलिक स्थितियों के अंदर, ठीक है। तो क्या है शिवालिक जो है हमारे जो फोल्डेड माउंटेन्स हैं, सबसे बड़े फोल्डेड माउंटेन जो हैं हमारे, ठीक है, उनका क्या है, ये आखिरी पार्ट है हिमालय का, ये आखिरी जो है रेंज है शिवालिक आती है। शिवालिक के बाद क्या शुरू हो जाएंगे, जो प्लेन्स हैं बड़े बड़े वो शुरू हो जाते हैं, ठीक है। सो शिवालिक एक ट्रांजिएंट रीजन है एंड हरियाणा में जो है, ठीक है, इनकी जो, ठीक है, एवरेज एलिवेशन हमने देखी मोर देन 400 मीटर मिलती है। शिवालिक की सबसे बड़ी, ठीक है, जो पीक है वो कहाँ पे मिलती है, शिवालिक हिल्स की, हरियाणा की, ठीक है। हरियाणा की जो सबके बड़ी पीक है, ठीक है, वो है माउंट कारो। माउंट कारो कहाँ पे है अब ये, मोरनी हिल्स, ठीक है। सो शिवालिक हिल्स में ही जो पंचकुला वाला क्षेत्र है हमारा, यहाँ पे हमें मिलती है मोरनी हिल्स, जिसकी सबसे बड़ी पीक जो है वो है माउंट कारो। इसकी जो एलिवेशन है, माउंट कारो की जो हाइट है, ये आपने कमेंट सेक्शन में ज़रूर बतानी है। I would tell you कि कुछ चीज़ें आपने खुद से ट्राई करनी है, चीज़ों को ढूंढ के जो है हमें अच्छे से लर्न करते रहना है, तो अपने सेल्फ लर्निंग की आदत आपने नहीं छोड़नी है, राइट। तो माउंट कारो हो गया, जो मोरनी हिल्स जो है शिवालिक हिल्स का ही एक पार्ट है, एक्सटेंशन है, ठीक है। सो मोरनी हिल्स जो है this is the only hill station in the Haryana, जो कि पंचकुला में है, और सबसे बड़ी पीक कौन सी हो गई हमारी, माउंट कारो। क्लियर हो गया, हमने फर्स्ट डिवीजन देख ली। उसके बाद नेक्स्ट डिवीजन की अगर बात करूँ, शिवालिक हिल्स के बाद हमें क्या मिलते हैं, पीडमोंट प्लेन्स, ठीक है, पर्वत तलीय जो मैदान है, ठीक है, ये भी हमें पंचकुला, अंबाला एंड जो है यमुनानगर में ही मिलते हैं। क्लियर है, क्योंकि शिवालिक, मैंने क्या बोला था, जैसे ही हमारी हिल्स खत्म होंगी उनके जो फुट हिल्स में जो हमारे प्लेन्स बनेंगे वो क्या होते हैं, पीडमोंट प्लेन्स, ठीक है। तो अगर मैं इसको आपको ज्योग्राफिकली बताऊं तो इसको हम अलूवियल फैन भी बोलते हैं, ठीक है। तो क्या होता है, जैसे ही हमारी रिवर जो है, ठीक है, यहाँ से हिल से आ रही है तो उसने क्या किया, यहाँ पे डिपोजिशन कर दी, ठीक है, क्योंकि जब वो हिल से आ रही थी तो बहुत स्पीड के साथ आ रही थी। अब क्या हो गया, अब सडनली प्लेन आ गया तो उसकी जो स्पीड है वो क्या हो गई, कम। तो उसने क्या कर देना, जो भी अपने साथ वो डिपॉजिट लेके आई थी, सेडिमेंट्स लेके आई थी, उनको डिपॉजिट कर देगी एक फ़ैन की शेप में। इसमें बहुत बड़े बड़े, ठीक है। अब देखिए, अगर मैं बहुत स्पीड पे जा रही हूँ तो सबसे पहले मैं कौन सी चीज़ को छोड़ूंगी सो that मैं आगे और स्पीड से जाती रहूँ, जो सबसे हैवी है, है ना। तो वो सबसे पहले जो बिग बाउल्डर्स हैं, ग्रेवल्स हैं, पेबल्स हैं, उनको जो है वो डिपॉजिट करती है। एंड ये जो रीजन है ये काफ़ी क्या हो जाता है, क्योंकि बड़े बड़े बाउल्डर्स हैं, ठीक है, तो क्या हो गया, ये काफ़ी इनफर्टाइल रीजन हो गया। क्लियर। तो नेक्स्ट हमारा आ गया जी पीडमोंट रीजन, ठीक है, एंड ये क्या हो गया हमारा इनफर्टाइल हो गया। क्लियर है। उसके बाद जो हमारे third most important physiographic division बनती है वो है यमुना एंड घग्गर के प्लेन्स, ठीक है, अलूवियल प्लेन्स बोलते हैं। यहाँ से हमारी घग्गर रिवर आती है, क्लियर है, यहाँ से हमारी यमुना रिवर जाती है। तो घग्गर एंड यमुना के जो है प्लेन जो बोले जाते हैं अलूवियल प्लेन्स, ठीक है, जो डिफरेंट डिफरेंट ट्रिब्यूटरीज हैं उन्होंने क्या किया है, यहाँ पे सेडिमेंट डिपॉजिट करके सबसे बड़ा जो रीजन है हमें अलूवियल प्लेन्स का दिया है। फर्टिलिटी जो है इनकी काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है, 300 टू 375 जो है वो एलिवेशन मिलती है। क्लियर है। सो अप्रॉक्सीमेटली 300 जो है इसकी एलिवेशन है, ठीक है, 300 टू 375 पीडमोंट प्लेन्स की है, ठीक है, वो पीडमोंट प्लेन्स की है। क्लियर। तो ये आ गया हमारे अलूवियल प्लेन्स। क्लियर हो गया। अलूवियल प्लेन्स के बाद जो यमुना एंड, अ, जो घग्गर एंड यमुना का जो कोर्स है, यहाँ पे क्या बनते हैं, फ्लड प्लेन्स। अब फ्लड प्लेन्स क्या है, देखिए क्या है, रिवर जो है हमारे इंडिया में मानसून आता है सीजनली, जो है रिवर्स में क्या है, जो लेवल है पानी का वो बहुत बढ़ जाता है। तो उसमें क्या होता है, जब लेवल बढ़ गया तो रिवर्स ओवरफ्लो करेंगी। अब ओवरफ्लो करेंगी तो जो भी डिपॉजिट्स है वो भी तो वहीं पे डिपॉजिट, जो सेडिमेंट्स हैं वो भी तो वही डिपॉजिट करके जाएंगी। तो जो during the rainy season floods आते हैं हमारी रिवर्स में, ठीक है, जो फ्लड्स आते हैं और उसके बाद जो है वो वहाँ पे डिपोजिशन छोड़ के जाती हैं रिवर्स, उसके क्या बनते हैं, फ्लड प्लेन्स। तो घग्गर के फ्लड्स में बनते हैं और किसके बनते हैं, यमुना के, जिनको हम क्या बोलते हैं, बेत एंड नेली, ठीक है, ये जो है इनको फ्लड प्लेन्स बोला जाता है, ठीक है। उसके बाद आ गया हमारा सिरसा वाला मेजर रीजन, जिसको हम मार्शी लैंड भी बोलते हैं। मार्शली मतलब दलदलीय क्षेत्र, ठीक है। घग्गर यहाँ से जब जा रही है, ठीक है, इसके बाद वो नेक्स्ट आगे जो है घग्गर, ठीक है, तो यहाँ पे क्या है, काफ़ी मार्शी लैंड, दलदली क्षेत्र छोड़ती है, जिसमें अब दलदली क्षेत्र है तो फिर क्या हो गया, अनफर्टाइल, क्योंकि वहाँ हमें प्रॉपर लैंड, एक स्मूथ लैंड चाहिए जिसमें हम अपनी जो है उप, उसकी उपजाऊ शक्ति का लैंड का यूज़ कर सकें और अपनी जो खेती है उसको कर सकें, ठीक है।
सो, हमने शिवालिक के हिल्स देख लिए, पीडमोंट रीजन देख लिया, हमने अपने अलूवियल प्लेन्स देख लिए, फ्लड प्लेन्स देख लिए, मार्शी क्षेत्र देख लिया, ठीक है। उसके बाद क्या आता है हमारे सैंड ड्यून्स, ठीक है। ये जो रीजन है सिरसा, हिसार, फतेहाबाद, भिवानी, दादरी, महेंद्रगढ़, ठीक है, रेवाड़ी, जो ये सारा राजस्थान के साथ टच हो रहा है। अब इसमें क्या है, सैंड ड्यून्स, जो हवाएं चलती हैं राजस्थान के साथ। राजस्थान में क्या है, अरावली, ठीक है। सो अरावली जो है, ठीक है, अगर अरावली की बात करें तो अरावली ना ऐसे है, क्लियर है, अरावली दिल्ली से शुरू हो जाता है, ऐसे होता है। तो क्या है, क्या राजस्थान से कोई बाउंड्री नहीं बन रही है हमारी हरियाणा की, कोई बाउंड्री नहीं है जो कि वहाँ से आने वाली सैंड को रोकेगी, ठीक है। कहीं कहीं फ्लोटिंग जो सैंड के प्लेन्स हैं उनको भी बोला जाता है, जो काफ़ी उड़ उड़ के जो है सैंड ड्यून्स अलग अलग जगह बनते रहते हैं, ठीक है। मेजरली क्या है हमारे sandy area and sand dunes. तो क्या है, यहाँ से जो हवाएं आती हैं अपने साथ रेतीले कंकड़ लेके आती है, रेत लेके आती है, और वो जो है इन सभी रीजन्स में डिपॉजिट हो जाते हैं, ठीक है। और कहीं ना कहीं इसको रोकने के लिए, ठीक है, अगर हवाओं के साथ बहुत सारी सैंड आ रही है तो क्या होगा, अभी तो ये यहाँ तक पहुँची है और तेज़ हवाएं चलेगी, यहाँ डिपॉजिट कर दिया, थोड़ी और आगे जाएगी, डिजर्टिफिकेशन का खतरा बनेगा। और डिजर्टिफिकेशन हमारे लिए क्या है, नुकसानदायक है। क्यों, हम खेती कहाँ करेंगे अगर हमारी ज़मीन जो है, ठीक है, अगर वो डेजर्ट्स में कन्वर्ट हो जाएगी तो हम खेती कहाँ पे करेंगे, राइट। सो डेजर्टिफिकेशन को रोकने के लिए ग्रीन बेल्ट, मतलब कि इस श्रेणी में हम क्या है, पौधे लगा दें, ठीक है। इस श्रेणी में हम क्या करेंगे, हम पौधे लगा देंगे यहाँ पे, ताकि यहाँ से जो रेत के कण आ रहे हैं वो इसके आगे ना जा पाए। क्लियर है, ठीक है। और लास्ट जो हमारा क्षेत्र बचता है जो हमें देखना है वो है अरावली, ठीक है। ये भी हमारे अलूवियल प्लेन्स में कहीं कहीं आ जाता है रीजन, ठीक है। और ये आ जाता है हमारा अरावली का रीजन जो कि दिल्ली से शुरू होता है, ठीक है। फिर हरियाणा में भी अरावली हिल्स आती हैं। हरियाणा के बाद जो है राजस्थान, जिसमें सबसे ज़्यादा अरावली की श्रेणी हमें देखने को मिलती है। और अरावली ख़त्म कहाँ होते हैं, गुजरात, ठीक है। अरावली के बारे में ये चीज़ याद रखनी है क्योंकि हरियाणा इससे जुड़ा हुआ है, तो थोड़ा सा अरावली को भी हमने देखना है। ये जो है, ठीक है, ये एक तरह के क्या है, ब्लॉक माउंटेन्स हैं एंड ये वर्ल्ड के, ठीक है, जो हमारे विश्व के सबसे प्राचीन जो है माउंटेन्स इनको माना गया है, पर्वत श्रृंखला जो है इनको माना गया है। क्लियर है। तो जो अरावली हिल्स हैं वो जो है हमारी दिल्ली से स्टार्ट होती है, गुरुग्राम वाला रीजन, ठीक है, रेवाड़ी, महेंद्रगढ़, ठीक है। एंड महेंद्रगढ़ में, महेंद्रगढ़ में जो है दोसी पीक, दोशी माउंटेन्स जो है, ठीक है, that is the highest peak of Aravalli in Haryana. अगर हरियाणा की सबसे हाईएस्ट पीक पूछी गई तो माउंट कारो, एंड अगर हरियाणा की highest peak from the Aravalli hills तो वो क्या होगी, दोशी पीक्स। क्लियर है। तो ये है हमारी फिजियोग्राफी। क्लियर हो गया। इसके रिगार्डिंग जो आपको इन्फॉर्मेशन है, ठीक है, ये पीडीएफ हम जो है अटैच कर देंगे आपको, जो हमारे राइट पोर्टल पे मिल जाएगी ये पीडीएफ, तो आपको सारा डाटा उसमें अवेलेबल हो जाएगा। क्लियर? अब हम क्वेश्चंस की तरफ चढ़ते हैं। क्लियर है ना? तो क्वेश्चंस देखने हैं अब हमने, क्योंकि इंपॉर्टेंट है कि क्वेश्चंस को ध्यान से देखें, तो क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं। और फर्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is not a physiographic region of Haryana. इनमें से कौन सा एक भौगोलिक क्षेत्र नहीं है हरियाणा का? क्लियर है? नॉट इनकरेक्ट, ऐसी चीज़ों को मैंने हमेशा बोला है अपने क्वेश्चंस में, आपने बहुत ही ध्यान से देखना है। क्लियर है? तो देखिए, शिवालिक की रेंज, यमुना और घग्गर के प्लेन, मैदान, सेमी एरिड सैंडी प्लेन, रेतीले जो रेतीले प्लेन हैं, अर्धखुश्क, ठीक है, and mineral rich plateaus. Clear है? बहुत ईजी क्वेश्चन हो गया। हमने डी की कोई डिस्कशन नहीं की है, कोई पठार हरियाणा में नहीं मिलती है, प्लेट्यूज नहीं मिलते हैं। प्लेट्यूज अगर क्लियर नहीं है तो वो हमारा ज्योग्राफी का कंसेप्ट है, अपने ज्योग्राफी वाले सेशंस में जो हमारे टीचर है उसको भी कवर करेंगे, राइट। हमने देखा था कि शिवालिक हिल्स मिलते हैं, उसके बाद पीडमोंट प्लेन्स आएंगे, देन आते हैं हमारे यमुना और घग्गर के प्लेन्स जो कि फ्लड प्लेन्स के साथ जुड़े हुए हैं उनके साथ, ठीक है। उसके बाद हमारा सैंडी प्लेन्स आता है, अरावली हिल्स आती हैं और आता है हमारा मार्शी लैंड। क्लियर है? तो ये हमारी फिजियोग्राफिक जो डिवीजन है हरियाणा की, उसमें कहीं भी प्लेट्यूज का जिक्र नहीं है, तो आंसर जो है डी करेक्ट हो गया। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सेकंड है, which of the following is the highest peak in Haryana. ठीक है, तो which of the following is the highest peak in Haryana? Karo peak, Tilla Jogian, Morni hills या खेतरी पीक। ठीक है, या फिर मैं लिख दूं Dosi peak. Clear? So answer क्या होगा इसमें? ए, कारो पीक। कहाँ पे है? मोरनी हिल्स। मोरनी हिल्स क्या है? The only hill station of Haryana. कौन से डिस्ट्रिक्ट में? पंचकुला। क्लियर? क्लियर है ना, इसमें कोई डाउट नहीं। एंड दोसी पीक क्यों लिखा मैंने? दोसी पीक जो है वो अरावली हिल्स की सबसे बड़ी जो पीक है इन द हरियाणा। ठीक है, अरावली की जो सबसे बड़ी हिल रेंज मिलती है हमें, ठीक है, वो मिलती है दोसी पीक में। क्लियर हो गया? तो इसमें अब कंफ्यूज नहीं होना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अब क्वेश्चन नंबर थर्ड है, which region in Haryana is characterized by the presence of Aravalli range. इनमें से कौन सा रीजन है जहाँ पे अरावली रेंज मिलती है? तो मैंने सबसे पहले क्या बोला था कि अब हरियाणा का मैप अपने सामने लेके आइए, मैं खोलूंगी नहीं, खोल लिया तो चीटिंग हो जाएगी, है ना। East, west, north, south. North east में क्या मिला था हमें? शिवालिक हिल्स, पीडमोंट प्लेन्स, है ना। तो उन्होंने पूछा है कि अगर अरावली रेंज की बात करें तो कौन से रीजन में मिलती है हमें? ईस्ट एंड साउथ, है ना, या फिर सदर्न। तो देखिए north eastern, southern, western, north western. Clear हो गया? तो कौन से रीजन में हमें मिल रही है डोमिनेटली जो हमारी अरावली है वो है सदर्न। ठीक है, सदर्न मेजर है। अगर कहीं ऑप्शन में ईस्ट साथ लिखा हो सदर्न में, ठीक है, तो हम ईस्ट की तरफ जाएंगे, अदरवाइज जो हमारा डोमिनेंट आंसर है वो सदर्न ही बनता है, ठीक है। सदर्न रीजन ऑफ हरियाणा में जो है हमें अरावली हिल्स देखने को मिलती हैं, जो कि हरियाणा से शुरू होती हैं, क्लियर है, जो दिल्ली से शुरू होती हैं, हरियाणा, हरियाणा के बाद राजस्थान और फिर गुजरात में फाइनली जो है ये हिल रेंज खत्म होती है, क्लियर है, ये याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अब क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, what is the primary feature of the semi desert और बागर रीजन इन हरियाणा, ठीक है। प्राइमरी फीचर क्या है बागर रीजन का? हाई एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी है, ठीक है, डेंस फॉरेस्ट है, sandy and less fertile soil है, या फिर abundant of the water resources हैं, ठीक है। तो मैंने क्या डिस्कस किया था, वो रीजन, ठीक है, बागर, भागर भी बोलते हैं, जहाँ पे क्या है अलूवियल फैंस बन रहे हैं, ठीक है, रिवर आई उसने डिपॉजिट कर दिए तो क्या बने हमारे अलूवियल फैंस बन रहे हैं, तो ये रीजन क्या रहता है, लेस फर्टाइल रहता है, क्लियर। सो आंसर क्या हो गया, sandy and the less fertile soil, clear है। नेक्स्ट क्वेश्चन अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की तरफ। What is the average elevation of the Yamuna Ghaggar plains of the Haryana, ठीक है, जो यमुना घग्गर के हमारे प्लेन्स हैं उनकी एवरेज एलिवेशन जो है वो क्या है, क्लियर है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 500 टू 1000 मीटर, 300 टू 375, ठीक है, 200 से 250 मीटर तक या फिर 300 टू 400, क्लियर। सो आंसर क्या हो गया हमारा, 300 टू 375 जो है मीटर हमारी एलिवेशन है of the Yamuna and Ghaggar plains, clear. Next question की तरफ चलेंगे, अब क्वेश्चन नंबर हम देखेंगे सिक्स। सो क्वेश्चन नंबर सिक्स है, dash is the largest part of the Haryana state, ठीक है, largest part of the Haryana state कौन सा है? अरावली की रेंज, यमुना घग्गर के प्लेन, शिवालिक हिल या सेमी डेजर्ट। सो आंसर बहुत ईजी है, यमुना घग्गर प्लेन जो मैंने बताया था 93.76% है। एलिवेशन कितनी है, 200 टू 275 मीटर्स, क्लियर हो गया, एलिवेशन 200 टू 270, ओहो सॉरी, ठीक है बच्चे, एक जो है यहाँ पे क्या है कंफ्यूजन हो गई है, ठीक है, करेक्ट आंसर इसमें हमारा 200 टू 275 मीटर बनेगा, ठीक है, तो सी आंसर करेक्ट होगा, बी नहीं होगा, राइट। जो 300 टू 375 है वो मैंने आपको पहले मैप पे भी बताया था कि ये पीडमोंट हिल्स की हाइट है, क्लियर है ना। सो पीडमोंट हिल्स की हाइट कितनी है, 300 टू 375, यमुना घग्गर प्लेन्स की कितनी है, 200 टू 275, डन, क्लियर है। नेक्स्ट, नेक्स्ट भी देख लिया हमने, सबसे ज़्यादा कौन सा भौगोलिक क्षेत्र है हमारे हरियाणा का, यमुना घग्गर के प्लेन, जिसको हम अलूवियल प्लेन्स भी बोलते हैं, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवन है, Neli area of the Sirsa which is shallow and narrow is found in which part of the Haryana, मतलब कि which physiography of the Haryana में जो है नेली एरिया मिलता है, ठीक है। तो मैंने दो नाम बोले थे, बेत एंड नेली, ठीक है। जो फ्लड प्लेन्स होते हैं, इनको हरियाणा में नेल, बेत एंड नेली नाम से जाना जाता है, ठीक है। So plain with sand dunes, Aravalli, Shivalik या marshy, so answer would be D marshy land या फिर फ्लड प्लेन, ठीक है। सिरसा जो है वो डोमिनेटेड है बाय द मार्शी लैंड, ठीक है। सो नेली जो एरिया है, ठीक है, ये मैं ये कहूँगी कि इस क्वेश्चन को आप थोड़ा, ठीक है, एलिमिनेट ही रखिए, क्लियर है, क्योंकि जो हमारा नेली और बेत रीजन है ये हम वैसे ज़्यादातर जो बोलते हैं, ठीक है, गलत नहीं है, दोनों ही वैसे ठीक बोले जा सकते हैं, अलग-अलग डिविजन्स में आपको अलग-अलग मिलता है, क्लियर है। तो बेत और नेली को फ्लड प्लेन्स भी बोलते हैं, मार्शी लैंड भी बोलते हैं। देखिए मार्शी लैंड क्या है, दलदली क्षेत्र। दलदली क्षेत्र कैसे बनेगा, जब पानी जो है बहुत ज़्यादा आ गया है, उसको कोई जो है आउट सोर्स नहीं मिल रहा है, ठीक है। सो नेली जो एरिया है उसका कौन, कौन से फिजियोग्राफिक रीजन में मिलता है सिरसा के, मार्शी लैंड, ठीक है। क्यों लिखा है मैंने सिरसा, क्योंकि सिरसा जो है वो डोमिनेटेड है बाय द मार्शी लैंड, दलदली क्षेत्र, ठीक है। नेली और बेत को याद रखिए फ्लड प्लेन से भी बोला जाता है, मार्शी लैंड भी जो है सिरसा में नेली मार्शी लैंड को बोला जाता है, क्लियर। ये चीज़ आपने याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सो क्वेश्चन नंबर एट है, Piedmont plains are locally known as, ठीक है, पीडमोंट प्लेन्स को लोकली किन नेम से जाना जाता है, नेली, खादर, घार या ताल, ठीक है। सो आंसर वुड बी घार, ठीक है, घर घार जो है इनको बोला जाता है पीडमोंट प्लेन्स को, पर्वत तलीय मैदानों को, क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारा question number nine, in which district of the Haryana does the Morni hills, ठीक है, a part of the Shivalik hill range जो है contribute to the physiography of the region. So पूछा गया है मोरनी हिल जो है वो कौन से जिले में हमारे मिलती हैं, क्लियर है, रेवाड़ी, कुरुक्षेत्र, पंचकुला एंड जींद। अब क्वेश्चन में जो है कोई कंफ्यूजन ही नहीं है, या तो लिखते अंबाला या साथ में लिखते हमारा यमुनानगर जहाँ पे शिवालिक हिल्स हैं भी, है ना। सो आंसर बहुत सीधा सीधा है, पंचकुला, पंचकुला, अंबाला, यमुनानगर में शिवालिक हिल्स मिलती हैं और पंचकुला में Morni hills, clear. Next question देखिए, question number ten, physiographically Haryana falls Indo Indo Gangetic plains, ठीक है, although some of the area falls in the Shivalik hills as well. अगर हम भारतीय भौगोलिक क्षेत्र की बात करें तो बोल रहे हैं कि जो, अ, इंडो गंगेटिक प्लेन है, जो इंडस रिवर और गंगा रिवर से बने प्लेन्स हैं और शिवालिक हिल्स वाले रीजन में जो है हरियाणा आता है। दूसरा क्या है, the state is border by Himachal Pradesh, Punjab in the north, Uttarakhand, Uttar Pradesh and Delhi on the east and Rajasthan on the west and south. तो कौन सी स्टेटमेंट जो है करेक्ट है, one only, two only, both या नन, राइट। तो दोनों ही स्टेटमेंट इसमें क्या है, करेक्ट है। आंसर क्या हो गया हमारा सी, ठीक है। तो ये बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है और स्टेटमेंट टाइप क्वेश्चंस की भी हमें क्या है प्रैक्टिस करके चलनी है, राइट। सो ये भी स्टेटमेंट दोनों करेक्ट हो गई, क्लियर है। सो, आज के सेशन में हमारे इतना ही। HCS Prelims को लेके हमारा जो डेडिकेटेड बैच है वो स्टार्ट हो चुका है। पूरी डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी, तो जल्दी से जाके लिंक से चेक कीजिए एंड अवेल कीजिए द कोर्स, राइट। एंड इसमें हमारी पूरी जो टीम है आपकी हेल्प करेगी प्रीलिम्स स्पेसिफिक प्रिपरेशन के लिए, राइट। सो आई होप आपको आज के जो लेक्चर में फिजियोग्राफी ऑफ हरियाणा अच्छे से उसके क्वेश्चन समझ में आए हैं। अगर कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you so much, keep learning and see you in the next session.